Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JrTutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने one of the most beautiful mathematics का लेक्चर वीडियो लेकर आ गया हूं और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं हमारे टेंथ स्टैंडर्ड के मैथ्स टू यानी Geometry सब्जेक्ट का पहला चैप्टर similarity, इस चैप्टर का सेकंड लास्ट लेक्चर वीडियो यानी कि आज बारहवां लेक्चर नंबर ट्वेल्व लेके आया हूं। तो सोच सकते हो आप कि कितना डिटेल में, कितना बेहतरीन तरीके से डीप में जाके हमने हर एक टॉपिक का आपको कंसेप्चुअल नॉलेज दिया हुआ है। तो आज लगातार बारहवां लेक्चर है और इसके बाद एक और लेक्चर होगा, फिर हमारा ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग को क्या करना है, बस हमारे वीडियो को कंटिन्यूअसली देखते रहना है और उसके आगे का भी जो पूरा चैप्टर है वो भी ऑलरेडी हमारा कंप्लीटेड है। जैसा कि आप लोग अगर हमारे पुराने स्टूडेंट्स हो तो आप लोग को पता होगा कि हमने ऑलरेडी आप लोग का पूरा एंटायर सिलेबस आपके साइंस, मैथ्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी जो भी है हमने कंप्लीट कर रखा है। बट वो हमने पढ़ाया था व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस, ठीक है। तो व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस पहले से ही सब प्रेजेंट है, पूरा प्रेजेंट है, बेहतरीन नॉलेज के साथ प्रेजेंट है। लेकिन जो नया बैच डिजिटल बोर्ड के साथ जो हमने चालू किया था उसका आज हमारा पहला चैप्टर जो मैथ्स का चल रहा है, मैथ्स टू का, उसका लेक्चर नंबर ट्वेल्व है। तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले, बेसिकली एक टॉपिक आपने पढ़ा था, आपको याद होगा कि जस्ट इसके पहले हमने डिस्कस किया था similarity ऑफ ट्रायंगल्स। तो हम किस प्रकार दो ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूव कर सकते हैं अगर हमको कोई टेस्ट दिया हो, जैसे एंगल एंगल टेस्ट था, साइड एंगल साइड टेस्ट था, साइड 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 टेस्ट था, एंगल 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 टेस्ट था। इस प्रकार से हम दो ट्रायंगल को सिमिलर कर सकते हैं। लेकिन आज जो टॉपिक है वो है दोस्तों theorem of areas of similar triangle. अब ये जो सिमिलर ट्रायंगल है इसके एरिया का क्या थियरम है वो हम लोग को सीखना है। लेकिन थियरम आता नहीं एग्जाम में, तो थियरम में पूरा एक्सप्लेन नहीं करूंगा। लेकिन थियरम में जो हमें काम का है, जो हमको चाहिए, जिसके हेल्प से हमको एग्जाम्पल सॉल्व करने हैं, वो हम सीखने वाले हैं। तो समझ लो कि आपके पास दो ट्रायंगल्स दिए हुए हैं, ठीक है। Let's suppose there are two triangles, triangle ABC is given here and triangle PQR is given here, as you can see. यहां पे आपको दिख रहा है दो ट्रायंगल्स दिए हुए। अब ये दो ट्रायंगल्स में समझ लो हमको बोला हुआ है, ये गिवन दिया हुआ है कि जो मेरा ट्रायंगल एबीसी है और ट्रायंगल जो मेरा पीक्यूआर है, ये दोनों क्या है, एक दूसरे को सिमिलर है। ये दोनों क्या है, एक दूसरे को सिमिलर है। तो आपको मैं बता दूं कि अगर कभी भी दो ट्रायंगल सिमिलर दिया हुआ रहता है तो हमें प्रूव करने के लिए क्या आता है या फिर क्या उसका आंसर होता है, फॉर्मूला क्या बनता है कि एरिया जो होता है एक ट्रायंगल का अपॉन एरिया ऑफ द दूसरा ट्रायंगल, यानी area of triangle ABC upon area of triangle PQR जो होगा वो उसके साइड्स ऑफ द रेशियो के स्क्वायर के बराबर होगा। यानी कि जैसे कि आपने देखा होगा कि हम जब भी सिमिलर ट्रायंगल प्रूव करते थे तो हमेशा हम लोग क्या करते थे, करस्पॉन्डिंग साइड्स का एक रेशियो लेते थे। तो सेम यहां पे भी रेशियो लिया हुआ है। देखो यहां पे ए बी ए बी है, नीचे पी क्यू, देखो A B upon P Q, B C upon Q R रहेगा, फिर ए सी अपॉन पी आर रहेगा, वही लिया हुआ है। लेकिन फर्क क्या, क्या रहेगा इसमें, यहां यहां पे theorem of theorem of area of similar triangle, इसमें फर्क क्या है कि अगर आप लोगों को यहाँ पे एक चीज दिया हुआ है ना, तो आप लोग को एक चीज याद रखना है कि हमेशा दोनों जो ट्रायंगल्स दिए होते हैं और दोनों ट्रायंगल सिमिलर दिए होते हैं तो आप लोग का दोनों ट्रायंगल का जो एरिया आता है, दोनों ट्रायंगल का जो एरिया आता है उसका जो रेशियो होता है वो किसके बराबर होता है, करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो के स्क्वायर के बराबर होता है। That is A B square upon P Q square is equal to B C square upon Q R square is equal to A C square upon P R square, ये होता है, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, क्लियर है। तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा बहुत बेहतरीन तरीके से, ओके।
क्लियर है? ओके, अब यहाँ पे जो मैं बताने जा रहा था वो आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है कि दो ट्रायंगल्स, इसका आंसर क्या होता है, area of triangle ABC upon area of triangle PQR is equal to AB square upon PQ square is equal to BC square upon QR square is equal to AC square upon PR square. अब इसी के बेस पे ये तो थियोरेटिकल चीजें समझ गई, बहुत ईजी था, बहुत ईजी था याद रखना, थियोरेटिकल चीजें हमें समझ में आ गया, लेकिन इसी के बेस पे समझ लो आपको कोई एग्जाम्पल पूछा जाएगा, क्योंकि आज प्रैक्टिस सेट भी करवाने वाला हूं, पूरा प्रैक्टिस सेट नहीं कराऊंगा, लेकिन तीन से चार क्वेश्चन आज कराऊंगा, बाकी रिमेनिंग अगले लेक्चर में कंप्लीट हो जाएगा फिर चैप्टर। तो यहाँ पे देखो समझ लो क्वेश्चंस कैसे एग्जाम में आएंगे इस टॉपिक के ऊपर। आपको बोला रहेगा कि एक ट्रायंगल है एबीसी इज सिमिलर, देखो सिमिलर बोला हुआ है, एक ट्रायंगल है is similar to triangle PQR बोल दिया है, जिसमें बोला है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी 16 है, इसका वैल्यू दिया हुआ है, यानी एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी का वैल्यू दिया है 16, एरिया ऑफ ट्रायंगल पीक्यूआर का वैल्यू दिया है 25। हमें क्वेश्चन पूछा है find the value of AB upon PQ, कैसे निकालेंगे? एक चीज हमने सीखा, अभी अभी सीखा, क्या सीखा कि जब दो ट्रायंगल सिमिलर है, यानी area of triangle, sorry triangle ABC is similar to triangle PQR अगर होता है, यानी जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तब हमारा वैल्यू क्या आता है कि एरिया ऑफ दोनों triangle, that is area of triangle ABC upon area of triangle PQR, ये जो होता है दोस्तों ये क्या होता है, ये किसके बराबर होता है, ये होता है हमारे इनके साइड्स के रेशियो, करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो के स्क्वायर के बराबर, यानी क्या हो जाएगा ये AB square upon PQ square हो जाएगा इज इक्वल टू, फिर क्या हो जाएगा BC square upon QR square हो जाएगा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा AC square upon PR square. ये किसी को याद नहीं है तो कैसे याद रख सकते हो, देखो क्या किया मैंने, ये पहला दूसरा लिया, ए बी लिया तो इसका भी पहला दूसरा पी क्यू, तो ए बी और पी क्यू, फिर पहला दूसरा हो गया तो दूसरा तीसरा लो, BC BC QR QR, correct है, फिर लास्ट में पहला और तीसरा एसी अपॉन पीआर, ये समझ में आ गया, ऐसे रेशियो निकाल गए। लेकिन हमको पूछा क्या है, एबी अपॉन पीक्यू पूछा है, तो ये तीनों में से सिर्फ एक ही काम आने वाला है, एबी अपॉन पीक्यू, यानी कि इसको लेना है, बाकी चीजों को मिटा देना या फिर छोड़ देना एज इट इज। तो लेकिन हमको एक चीज बोला है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी जो है ना, इसका वैल्यू 16 दिया हुआ है, यानी इसका वैल्यू हमारे पास वैल्यू है 16 अपॉन एरिया ऑफ ट्रायंगल PQR भी दिया हुआ है 25, तो 16 अपॉन 25 इज इक्वल टू ये हो जाएगा AB square upon PQ square, बाकी का हमें यूज नहीं है, तो सिर्फ ये दोनों वैल्यू लिया हमने, इसका हम लोग को यूज नहीं है तो इसका मैंने नहीं लिया। अब नेक्स्ट स्टेप, यहां पे आप देखोगे मुझे एक्चुअल में चाहिए AB upon PQ, AB square upon PQ square नहीं चाहिए, सिर्फ इसका बेस चाहिए, मतलब विदाउट स्क्वायर चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इसका स्क्वायर रूट हटा देंगे, तो मैं क्या लिखूंगा यहाँ पे, taking square root both side, taking square root both side, मैंने क्या कर दिया, बोथ साइड स्क्वायर रूट ले लिया। तो इसके वजह से होगा क्या कि ये जो ए बी स्क्वायर जो है ये ए बी बन जाएगा और ये पी क्यू स्क्वायर ये पी क्यू बन जाएगा स्क्वायर रूट लेने के वजह से, और ये जो 16 अपॉन 25 है ये स्क्वायर रूट में चले जाएंगे, क्या करेक्ट है, क्या हो जाएंगे ये 16 अपॉन 25 में चले जाएंगे, करेक्ट है, समझ में आ गया। अब थोड़ा सा यहां पे देखो, बहुत बहुत इजी है, बहुत इजी है, ये ए बी अपॉन पी क्यू था तो लिख दो therefore A B upon PQ that will be equal to under root of 16, square root of 16 कितना होता है दोस्तों, 4 होता है, अपॉन स्क्वायर रूट ऑफ 25 कितना होता है दोस्तों, 5 होता है, तो 4 अपॉन 5 is the correct answer. यानी जो आपको पूछा था एबी अपॉन पीक्यू आ गया आंसर 4 अपॉन 5, खत्म कहानी।
आ गया, दो मार्क्स के लिए आएगा, दो में से दो आपको मिलेगा। क्लियर है, समझ में आ गया? तो ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे अगर area, theorem of area of similar triangle के ऊपर क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो। अब हो सकता है कभी-कभी आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल दिया होता है और आपको साइड के स्क्वायर्स या फिर साइड का वैल्यू पूछता है, तो कभी-कभी साइड दिया रहता है और एरिया ऑफ ट्रायंगल का वैल्यू पूछा जाता है, उल्टा सीधा, लेकिन आप लोग बिंदास निकालोगे क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट पता चल गया है। अब जाते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं क्या है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, सीधा सीधा हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 1.4 जो हमें आज स्टार्ट करना था, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 1.4 और इसका पहला एग्जांपल है, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहां पे आप देख पा रहे हो the ratio of corresponding sides of similar triangle is three issue five. क्या बोल दिया भाई कि एक रेशियो दिया हुआ है किसका, corresponding side of similar triangle is three is to five, find the then find the ratio of their areas. Area का रेशियो हमें निकालने बोला है, मतलब इन शॉर्ट हमें एरिया निकालना है। हमको एक चीज पता है कि दो ट्रायंगल क्या है यहाँ पे सिमिलर है, तो समझ लो मैं मान लेता हूं कि मेरा पहला ट्रायंगल है ट्रायंगल नंबर 1 और is similar to triangle number 2। मैंने ऐसा मान लिया क्योंकि मुझे पता नहीं है ना कौन सा ट्रायंगल है, कुछ भी दे सकते हैं आपकी मर्जी। तो ट्रायंगल नंबर 1 मान लिया, ट्रायंगल नंबर 2 मान लिया। तो इसके अकॉर्डिंगली जब पहला ट्रायंगल दूसरा ट्रायंगल से सिमिलर होता है तो हमको पता है क्या होता है कि area of triangle number 1 upon area of triangle number 2 जो होता है वो किसके बराबर होता है, वो साइड के रेशियो के बराबर होता है। तो समझ लो साइड कुछ भी होगा, मान लिया आपने जो भी साइड मान लिया, तो उसका साइड का जो रेशियो दिया हुआ है इन्होंने थ्री इशू फाइव दिया हुआ है, यानी ये किसके बराबर हो जाएगा थ्री बाई फाइव के। थ्री इशू फाइव दिया हुआ है ना, साइड का रेशियो उन्होंने दे रखा है क्वेश्चन में। The ratio of corresponding sides of similar triangle is three ratio five, three ratio five मतलब थ्री अपॉन फाइव दिया हुआ है, तो ये हमने लिख दिया, करेक्ट है। हमको निकालने क्या बोल रहा है, find the ratio of their areas, ठीक है। लेकिन ये जो थ्री बाई फाइव होता है, मुझे एक बात बताओ, ये किसके बराबर होता है, ये, ये स्क्वायर होते हैं, ठीक है ना, क्या होते हैं, स्क्वायर होते हैं इन शॉर्ट। तो हमारा जो area of triangle 1 upon area of triangle 2 का वैल्यू कितना हो जाएगा, नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव। खत्म कहानी, क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों। तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। और ये बोलते हैं ना सबसे one of the easiest example माना जाता है इसको, one of the easiest example माना जाता है, क्योंकि हमें एक चीज पता है कि जब भी एरिया ऑफ करस्पॉन्डिंग साइड्स दिया होता है इस प्रकार से, तो हमें पता है कि ये अपॉन ये इज इक्वल टू जो साइड होता है उसका स्क्वायर होता है, करेक्ट है। तो ये 3 का स्क्वायर हो जाएगा, 5 का स्क्वायर, तो nine upon twenty five will be the correct answer. आ गया पहला क्वेश्चन, दो में से दो मार्क्स आप लेके जाओगे, ठीक है, समझ में आ गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब अगला क्वेश्चन क्या है, अब अगला question fill in the blanks वाले क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन। आपको पता है ना, 2 मार्क्स 3 मार्क्स वाले एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दो, क्या ध्यान देना है आपको, थोड़ा सा बिल्कुल फोकस होना चाहिए, एकदम फोकस। क्या देख रहे हो, एक ट्रायंगल दिया हुआ है एबीसी, ट्रायंगल दिया है पीक्यूआर, ये दोनों कौन है, सिमिलर है। एबी अपॉन पीक्यू का वैल्यू टू बाई थ्री दिया हुआ है, फिल इन द ब्लैंक्स करना है। देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये वाला area of triangle A B C similar है ना, तो इसका रेशियो क्या बनेगा, area of triangle ABC upon area of triangle PQR का जो रेशियो बनेगा वो क्या बनेगा, मुझे बताओ क्या बनेगा, क्या बनेगा, that will be equal to A B square, A B square, A B square upon P Q square बनेगा। तो यानी कि हमारा ये जो बॉक्स आ रहा है इसमें क्या आ जाएगा, ये पी क्यू स्क्वायर आ गया, यानी ये बॉक्स में पी क्यू स्क्वायर आ गया, is equal to A B का पी क्यू का रेशियो टू बाई थ्री दिया हुआ है, यानी ऊपर two square upon three square हो जाएगा, जो कि हमारा अगला स्टेप है। तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, टू स्क्वायर कितना होता है फोर, थ्री स्क्वायर कितना होता है nine. This is your correct answer, box में आ गया आंसर, खत्म कहानी। क्लियर है, है कि नहीं यार, मजा आ रहा है आपको कि नहीं आ रहा है? मतलब मुझे आप लोग कॉमेंट करके बताओ और लाइक करो वीडियो को, अगर पसंद आ रहा है तो लाइक करो, क्योंकि आप लोग में से ऐसे कई सारे स्टूडेंट्स होंगे जो सोचते हैं कि Geometry हार्ड है, मैथ्स टू हार्ड है, लेकिन यार मैं आपको बता रहा हूं ना कि एक एक स्टेप, दो दो स्टेप में भी आंसर आते हैं, दो दो मार्क्स आपको चुटकी बजाते ही निकलते हैं, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, थोड़ा मेहनत लगेगा दोस्तों। विदाउट मेहनत आज तक कोई भी इंसान विदाउट मेहनत कुछ अचीव नहीं कर पाया। इवन जो लॉटरी में पैसा जीतता है ना, उसको भी लॉटरी खरीदने जाना पड़ता है मेहनत करके, तो वो मेहनत लगेगा। तो आप लोग को भी मेहनत करना है, तभी आप लोग टॉप कर सकते हो या फिर अच्छे मार्क्स ला सकते हो। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर टू का आंसर, बहुत सिंपल। एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री, चलो इसको भी देखते हैं क्या बोल रहा है। ये एक ट्रायंगल दिया है एबीसी पीक्यूआर से क्या है, सिमिलर है, मतलब मुझे पता है जब सिमिलर होगा, हाँ पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं ना पूरा। सिमिलर है और ये एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी 80 दिया हुआ है और एरिया ऑफ ट्रायंगल पीक्यूआर 125 दिया हुआ है। फिल द ब्लैंक्स करना है, मतलब यहाँ पे यहाँ पे वैल्यू फिलअप करना है। तो हमें पता है कि जब दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो मैं सीधा सीधा क्या लिख सकता हूं कि एरिया ऑफ ट्रायंगल मेरा एबीसी जो होगा वो अपॉन हो जाएगा एरिया ऑफ ट्रायंगल पीक्यूआर से, एंड वो किसके बराबर होगा, that will be equal to किसके बराबर होगा दोस्तों, वो होगा हमारा AB square upon PQ square के बराबर। हमें एबी और पीक्यू का वैल्यू चाहिए तो हम इसके आगे के रेशियोज नहीं लिखेंगे, हम इसके आगे के जो रेशियोज होते हैं ना BC upon Q R square, फिर AC square upon P R square, वो लिखने की जरूरत नहीं, क्योंकि एक्चुअल में हमें काम एबी अपॉन पीक्यू का ही है, तो इसके लिए पहला रेशियो ही खाली हमने लिखा, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद हमें एक वैल्यू दिया हुआ है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी और एरिया ऑफ ट्रायंगल पीक्यूआर का वैल्यू दिया हुआ है, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी का और पीक्यूआर का वैल्यू हमें कितना दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ पे 80 अपॉन 125 दिया हुआ है, करेक्ट है, जो हमने क्वेश्चन में भी लिखा हुआ है, देखा है बराबर। तो हमारा AB अपॉन PQ का वैल्यू एक्चुअली पूछा है, तो कैसे निकालोगे, तो 80 अपॉन 125 is equal to क्या है ये AB square upon PQ square, correct है। हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए 80 अपॉन 25, हमको एक्चुअल में चाहिए AB अपॉन PQ, लेकिन ये 80 अपॉन 125 ना कभी भी किसी का स्क्वायर रूट नहीं निकलता, तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे। 5 के टेबल में 80 जाता है, फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी, और 5 के टेबल में 125 भी जाता है, फाइव ट्वेंटी फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, यानी एक्चुअल में हमारे पास क्या बच रहा है, 16 upon twenty five, that will be equal to A B square upon P Q square. और अब थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगाओ, क्या दिमाग लगाओगे, देखो ध्यान से, अब यहाँ पे लिखो, क्या लिखोगे, टेकिंग, क्योंकि ये देखो 16 अपॉन 25 ये स्क्वायर रूट निकलने वाले नंबर्स है, ये नहीं थे, इसके लिए हमने इसको कट किया, एक दूसरे को हो रहा था कट, इसके लिए कट हो गया। अब ये जो नंबर्स आए हैं ये स्क्वायर रूट निकल जाएंगे, तो हम लोग लेंगे यहाँ पे taking square root both side, ऐसा लिख दो यहाँ पे, ठीक है, taking square root both side, ऐसा आप लिख दो यहाँ पे, लिख दिया। अब स्क्वायर रूट लोगे तो क्या हो जाएगा, ये ए बी स्क्वायर क्या बन जाएगा, ए बी बन जाएगा, करेक्ट है। उसके बाद ये जो पी क्यू स्क्वायर है वो क्या बन जाएगा, पी क्यू बन जाएगा, and that will be equal to ये 16 अपॉन 25 किसमें चले जाएंगे, स्क्वायर रूट के अंदर चले जाएंगे, तो 16 अपॉन 25 स्क्वायर रूट में चले गए, तो आपका ए बी अपॉन पी क्यू का जो वैल्यू है वो आराम से निकल जाएगा, जो कि हो जाएगा 16 का 4, 25 का Five and this is your final answer. आ गया फोर अपॉन फाइव आंसर। इतना आसानी से आ गया कि आप देख रहे होंगे कि यार ये क्वेश्चन नहीं यार मजाक है। मजाक मतलब क्या होता है, बहुत सिंपल होता है, सॉरी, ठीक है। चलो तो ये रहा हमारा क्वेश्चन। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो आज हम लोग यहीं पे स्टॉप करेंगे, ठीक है। थोड़ी सी हेल्थ इशू है, इसके लिए बहुत लंबे लंबे लेक्चर्स नहीं बना पा रहा हूँ due to some health issue. देखो अभी इतने में मेरे को थकावट होने लगी क्योंकि अभी जो मौसम चल रहा है ना, अभी जो सिचुएशन चल रही है, वायरल हर जगह फैला हुआ है, दैट इज फ्लू एंड बोलते हैं ना हम लोग नॉर्मल सर्दी खांसी बुखार, बहुत मेरे फैमिली में सब बीमार है, बट मैं भी बीमार हूँ, लेकिन फिर भी आप लोग के लिए वीडियोस बना रहा हूँ। क्यों बना रहा हूँ? क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं मैंने कमिटमेंट दे रखा है आप लोग को कि यार जितना भी हो सके हम आपके लिए मेहनत करेंगे, तो हम कर रहे हैं, छुट्टी भी नहीं लेते, संडे के दिन भी काम करते हैं जैसा कि आप जानते हो। तो लेकिन यार बस मैं आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि ये जो इतना मेहनत किया जा रहा है ये सिर्फ आप लोग के लिए किया जा रहा है ताकि आप एक ना एक दिन बहुत अच्छे लेवल पे पहुंचो। आप यहाँ से कंसेप्चुअल नॉलेज लेके हर एक बच्चे तक पहुंचाओ जहां पे जिन लोगों को सही में पैसे की कमी है, जो अपने जगह पे नहीं जा सकते, ट्यूशंस नहीं जा सकते, तो उन लोगों तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए दोस्तों। मैं चाहता हूं कि हर एक बच्चा हमारे वीडियोस देखे, हर बच्चा क्वालिटी एजुकेशन पढ़ के अपने एग्जाम्स में टॉप करे, अपने लाइफ में आगे बढ़े और बहुत अच्छे अच्छे पोजीशंस पे एक टाइम पे पहुंचे और अपने माँ बाप का, हमारे महाराष्ट्र का, हमारे भारत देश का नाम रोशन करे। बस इतना ही मैं बोलना चाहूंगा, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, आपके लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। बोलना यार सर ने वापस से एक नया बैच चालू किया है टेंथ स्टैंडर्ड का, वैसे ऑलरेडी कंप्लीटेड है पूरा सिलेबस, आप वहां से भी पढ़ाई कर सकते हो, लेकिन जो न्यू बैच है यार वापस से हम पढ़ा रहे, क्यों पढ़ा रहे, आपके लिए पढ़ा रहे, तो प्लीज शेयर टू एवरीवन। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पर, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.